세상에는 참으로 암울하고 앞으로 무엇을 어떻게 해서 살아가야 할지 알지 그저 시간을 입니다만 우리에게는 하나님께서 참 귀한 소망을 주셨습니다.
दुनिया अनिश्चितता से भरी एक उदास जगह है। लोग यह भी नहीं जानते कि इस पृथ्वी पर रहते हुए क्या करना है और बस समय बीतने देते हैं। हालाँकि परमेश्वर ने हमें स्वर्ग की बहुमूल्य आशा दी है।
그리고 다시는 사망도 없고 애통도 없고 슬픔도 없고 또 그러한 세계 속에 영원한 나라의 왕 같은 제사장의 그런 직분까지도 하나님께서 미리 예비하고 있습니다.
परमेश्वर हमें अनंत स्वर्ग के राज्य के राजपदधारी याजक बनाने के लिए तैयार कर रहे हैं, जहाँ कोई मृत्यु या शोक या पीड़ा नहीं है।
오늘 여러분과 더불어서 성령과 신랑께서 부르신다라는 주제를 가지고 여러분과 함께
आज आइए हम आत्मा और दुल्हन हमें बुला रहे हैं इस उपदेश शीर्षक के साथ परमेश्वर के वचन को साझा करने का कुछ समय ले। सभी लोगों, कोरोना वायरस अब काबू से बाहर है और कोई नहीं जानता कि यह कब समाप्त होगा।
여러분 하고 있습니다만 언제 끝이 날지 알지를 못합니다.
कुछ लोगों ने सोचा कि यह एक मौसमी महामारी थी जो सर्दी बीत जाने पर खत्म हो जाएगी, लेकिन यह एक ऐसी महामारी नहीं है जो केवल सर्दियों में फैलती है, लेकिन यह पूरे वर्ष भर रहती है।
겨울만 지나면 끝나지 않겠느냐 어떤 계절적인 유행병처럼 생각했습니다. 근데 이게 유행병이 아니라 겨울만 질병이 아니고 사시팔자 근데 이것보다도 더 이상 높은 그런 어떤 또 전염을 한다고 의학계에 있는 저명한 그런 얘기를 지금 하고 있습니다.
इससे बढ़कर कुछ प्रसिद्ध चिकित्सा विशेषज्ञों का कहना है कि एक बीमारी जो इससे भी अधिक संक्रामक है, आएगी।
또 얼음이 엄청나게 녹아내리고 있는 그런 어떤 그렇게 된다면 수만 얼음 속에 갇혀 지금까지 경험해보지 못한 그러니까 과학이 접근해보지 못한 그런 바이러스가 얼음에서 녹아서 온 세상에 활동을 하게 된다면 이 지구는 참으로 인생이 살 수 없는 어떤 곳이 되지 않겠습니까?
इसके अलावा उत्तरी ध्रुव में बर्फ की एक जबरदस्त मात्रा पिघल रही है। यदि यह जारी रहता है तो दसियों हजार वर्षों तक बर्फ में कैद रहे वायरस निकल आएँगे। किसी वैज्ञानिक विशेषज्ञ के पास भी इन वायरस के बारे में कोई ज्ञान या अनुभव नहीं है। जब बर्फ पिघलेगी और वायरस फैलेंगे तो मनुष्य इस धरती पर कैसे रह पाएँगे?
왜 아버지 어머니께서 내게 오라 이렇게 요한계시록 22장에 그런 말씀을 부탁을 하셨을까?
पिता और माता ने प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 में मेरे पास आओ क्यों कहा?
사단이 아버지 어머니
शैतान अनंत जीवन का मार्ग अवरुद्ध कर रहा है ताकि हम पिता और माता के पास न जा सके।
모든 것 영생의 길과 생명의 길을 막고 있습니다만 인류는 다
उसके बावजूद सभी मानव जाति को पिता और माता के पास आना चाहिए और परमेश्वर की वाचा अनंत जीवन का वादा प्राप्त करना और अनंत स्वर्ग के राज्य की आशा रखना चाहिए।
오셔서 하나님의 받으시고 영생의 약속을 영원한 소망들을 가지는 있습니다. 사람들은 땅에서 살아가기 이 땅에서
चूँकि हम शरीर में जी रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से लोग केवल इस बात पर ध्यान केंद्रित करते हैं कि इस पृथ्वी पर कैसे जीवित रहे।
이 땅에서 사는 것만 자꾸 연구를 합니다. 그러나 이 지구는
हालाँकि क्या परमेश्वर हमें यह नहीं सिखाते कि पृथ्वी पर हमारा समय केवल अस्थायी है और फिर हम इसे छोड़ देंगे?
가는 곳이라는
उस जगह पर जाने के लिए क्या हमें वह सब कुछ तैयार नहीं करना चाहिए जिसकी हमें आवश्यकता है?
모든 것을 우리가 되어야 되지 않겠습니까?
यदि हम आज स्वर्ग जाए तो क्या होगा?
이 순간이라도 과연 오늘의 내 삶과 준비와 내 올바르게 천국을 위해서 예비하는 그런 삶을 살고 있는가?
क्या हम अपने आप को स्वर्ग में प्रवेश करने के योग्य होने के लिए तैयार करते हुए सही विश्वास और कर्मों के साथ जीवन जी रहे हैं?
이 우리가 되돌아보면 수만 가지 어떤 질병과
इस पृथ्वी को देखें तो यह कई बीमारियों, विभिन्न कठिनाइयों और दुखों से भरी है।
수만 가지 어떤 아픔과 어려움으로 가득 찬 이 세상입니다.
लेकिन क्या परमेश्वर ने हमें यह नहीं बताया कि भविष्य में हम स्वर्ग के राज्य में जाएँगे, जहाँ कोई मृत्यु या शोक या दुख या दर्द नहीं है, लेकिन केवल अनंत आनंद है जो हर दिन नवीनीकृत होता है।
우리가 천국은 다시는 사망도 없고 고통 없는 것이 아픈 것이 영원 영원 즐거움이 날로 채워지는 그런 세상이고 말씀하지 않았습니까? 예. 여러분 이렇게
इन दिनों समय वास्तव में उड़ जाता है। क्या आपको ऐसा महसूस नहीं होता?
여러분 우리가 살아가는
हमारे जीवन के दिन एक झलक की तरह हमारे पास से गुजर जाते हैं।
빛과 같이 있습니다. 정신을
हमें सतर्क रहने की जरूरत है। हमें अपने जीवन के लक्ष्य को यह सोचते हुए सही दिशा में रखने की आवश्यकता है।
우리 삶의 목표를 맞추고 천국의 상급 상대가를
आज मैं स्वर्ग में पुरस्कार कैसे जमा कर सकता हूँ? यदि हम इस तरह से एक पल के लिए भी नहीं सोचते तो यह मूर्खता होगी।
순간 내 생각이라도 머물러버린다.
यह हमें उस समय को बर्बाद करने का कारण होगा जो परमेश्वर ने हमें दिया है।
우리에게 시간을 우리에게 다 있습니다. 그래서 잃고 시간을 그래서 아버지와 믿음을 언제까지요?
इसलिए हमें विचलित नहीं होना चाहिए और स्वर्ग के मार्ग में खो नहीं जाना चाहिए। हमें पिता और माता पर अपना विश्वास कब तक रखना चाहिए?
끝까지 해야 구원을 얻으리라.
चूँकि परमेश्वर ने कहा, जो अंत तक दृढ़ रहेगा वह उद्धार पाएगा, तो मैं प्रार्थना करता हूं कि हम अपना विश्वास न खोए, लेकिन अंत तक इस मार्ग पर चले।
끝까지 이 믿음 잃어버리지 그러는 순간 여러분과 제가 되겠습니다.
आइए हम प्रकाशित वाक्य अध्याय बाईस आयत सत्रह देखें।
요한계시록 22장 17절의 말씀 보겠습니다. 성령과 신부가 말씀하시기를 어떻게 하라고요?
आत्मा और दुल्हन दोनों कहती है, वे क्या कहती है? आ।
오라 하시는 듣는 자도 오라 할 것이고 목마른 자도 올 것이고 또 원하는 자는 값없이 뭘 받으라고요?
और सुनने वाला भी कहे आ। जो प्यासा हो वह आए, और जो कोई चाहे वह क्या लेना चाहिए? जीवन का जल सेंत मिंत ले।
생명수를 받으라고 이렇게 말씀을 주셨습니다. 그리고 이후에 나오시는 말씀이 뭐라고 했습니까?
इसके बाद क्या वचन दिया गया है?
내가 이 책의 예언의 말씀을 듣는 자들에게 증거하노니 만일 누구든지
मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी की बातें सुनता है गवाही देता हूं। यदि कोई मनुष्य इन बातों में कुछ बढ़ाए तो परमेश्वर उन विपत्तियों को जो इस पुस्तक में लिखी है उस पर बढ़ाएगा।
하나님이 재앙으로 금치한 그에게 더하실 만일
यदि कोई इस भविष्यवाणी की पुस्तक की बातों में से कुछ निकाल डाले तो परमेश्वर उस जीवन के वृक्ष और पवित्र नगर में से जिसका वर्णन इस पुस्तक में है उसका भाग निकाल देगा।
더하여 버리면 생명나무와 거룩한 참여함을
हम स्वर्ग जा सकते हैं या नहीं,
천국에 갈 수 있느냐 가지 못하느냐는 이 성경에 기록된 말씀을
यह इस बात पर निर्भर करता है कि क्या हम बाइबल में लिखे वचनों का पालन वैसे ही करते हैं जैसे वे लिखे गए हैं।
하지 않느냐 행하는가 행하지 않느냐에 달린 것이 있습니까? 성령과 신부에게 오라고 어떻게 해야 됩니까?
इसलिए जब आत्मा और दुल्हन कहती है आ, तो हमें क्या करना चाहिए?
신부 성령과 신부에게
हमें आत्मा और दुल्हन पर विश्वास करना चाहिए और उनके पास जाना चाहिए।
그리고 이어 나오신 말씀이 이 예언 더하기는
इस संदेश के बाद यह लिखा है कि हमें इस पुस्तक की भविष्यवाणी के वचनों में कुछ भी जोड़ना या इसमें से कुछ घटाना नहीं चाहिए। हमें बाइबल में किसी भी शब्द को जोड़ना या घटाना नहीं चाहिए।
물론 다른 어떤 말씀도 더하거나 빼서는 안 되겠지만 성령과 신부에게 오라고 하시는 이 말씀을
इसी तरह हमें संदेश आत्मा और दुल्हन दोनों कहती है, आ, में भी कुछ भी जोड़ना या घटाना नहीं चाहिए। फिर इसके अनुसार हमें किसे खोजना चाहिए?
그렇다면 우리는 누구를 찾아야 할 것입니까? 성령과 신부이신 아버지 하나님, 어머니 하나님을 찾는 자가 이 인류사에 있어서 복받은 자들입니다.
जो लोग आत्मा और दुल्हन अर्थात पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर को खोज रहे हैं, वे मानव इतिहास में सबसे धन्य लोग हैं।
그리고 아버지 어머니가 하시는 시온에서 끝까지 믿음을 지키며 견디는 자는 구원을 얻게 될 것이고 하늘나라에서 거룩하다 받게 될 것 아니겠습니까?
जब वे सियोन में अंत तक अपना विश्वास बनाए रखते हैं, जहाँ पिता और माता निवास करते हैं, तो क्या उन्हें बचाया नहीं जाएगा और स्वर्ग में पवित्र कहा नहीं जाएगा?
우리도 반드시 그런 백성이 되어야
हमें उन लोगों की तरह बनने का प्रयास करना चाहिए। फिर आत्मा और दुल्हन क्यों कहती है, आओ और जीवन का जल सेंत मेंत लो?
여기서 성령과 신부께서 왜 생명수를 와서 받아가라고 이렇게 말씀을 하실까?
प्रेरित यूहन्ना को दिए गए प्रकाशित वाक्य में
생명수를 지금 주시고 계시는 분은 성경에 계신 바로 오직 성령과 밖에는 없습니다.
वे कौन है जो जीवन का जल देते हैं? आत्मा और कौन है? दुल्हन।
신부 밖에는 없습니다. 그럼 이 생명수를 주시는 이 성령과 신부는 어떤 분이신지 우리 마태복음 4장에서 그 문제에 대한 답을 찾아보도록 합시다.
फिर आत्मा और दुल्हन कौन है जो हमें जीवन का जल दे रहे हैं? आइए हम यूहन्ना अध्याय चार में इसका उत्तर देखें।
이 생명수에 대한 문제를 먼저 한번 이해를 해보도록 하겠습니다.
पहले हमें यह समझना चाहिए कि जीवन का जल क्या है।
4장 14
अध्याय चार आयत चौदह। परंतु जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वह फिर अनंत काल तक प्यासा न होगा, वरन जो जल मैं उसे दूंगा वह उसमें एक सोता बन जाएगा, जो किसके लिए?
내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 나가 주는 물은 어떤 된다고요? 영생하도록 솟아나는 샘물이 했습니다.
अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा।
그럼 여기서 지금 내는 예수님을 가리키시는데 예수께서 허락하여 주시는 그 물은 그 속에 영생하도록 솟아나는 샘물이 될 것이다 하고 했습니다.
यह मैं यीशु को संकेत करता है। यीशु जो जल देते हैं वह उसमें एक सोता बन जाएंगे जो अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा।
그럼 예수님께서 어떤 물을 주신다라고 하셨는지 4장 5절의 말씀 보시면 사마리아에 있는 수가라 하는 동네에 이르시니 야곱이 그 아들 요셉에게 준 땅에 가까운 거기 또 야곱의 우물이 있더라.
फिर आइए हम अध्याय चार आयत पांच में देखें कि यीशु ने किस तरह के जल के बारे में कहा कि वह हमें देंगे। इसलिए वह सुकार नामक सामरिया के एक नगर तक आया, जो उस भूमि के पास है जिसे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था, और याकूब का कुआं भी वही था। अतः यीशु मार्ग का थका हुआ उस कुएं पर यूं ही बैठ गया।
예수께서 행로에서 피곤하여 그 우물가에 그대로 앉으시니 제 7쯤이더라.
यह बात छठे घंटे के लगभग हुई। आज के समय के मानक के अनुसार छठा घंटा दोपहर के लगभग बारह बजे है।
때가 지금 시간으로 한다면 지금 오늘날 시간상으로는 12시가 되죠. 7절의 말씀 보시면 사마리아 여자 하나가 물을 길러 왔으니 예수께서 물 좀 달라 하시니 이는 제자들이 먹을 것을 사러
आयत सात। इतने में एक सामरी स्त्री जल भरने आई। यीशु ने उससे कहा, मुझे पानी पिला, क्योंकि उसके चेले तो नगर में भोजन मोल लेने को गए थे। चेले भोजन मोल लेने गए थे और सुकार नामक नगर की स्त्री जो जल भरने के लिए याकूब के कुएं पर आई।
제자들이 이제 먹을 것을 사기 위해서 동네로 들어갔고 수가라는 그 동네 사마리아 여자가 물을 깃기 위해서 야곱의 우물에 당도하고 있습니다.
आयत नौ।
9절입니다. 사마리아 여자가 가로사대 당신은 유대인으로서 사마리아 여자에게 물을 달라 하나이까?
उस सामरी स्त्री ने उससे कहा, तू यहूदी होकर मुझ सामरी स्त्री से पानी क्यों मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरियों के साथ किसी प्रकार का व्यवहार नहीं रखते।
이는 유대인이 사마리아인과 상하지 아니함이로라. 예수께서 대답하여 가로사대 네가 만일 하나님의 선물과 또 내가 누구로 하는 자가 누구인 줄 알았더라면, 다시 말해서 내가 누구인 줄도 알았더라면 너가 그에게 반드시 구했을 것이다 했어요.
यीशु ने उत्तर दिया, यदि तू परमेश्वर के वरदान को जानती और यह भी जानती कि वह कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, दूसरे शब्दों में यदि तू जानती कि मैं कौन हूं तो तू उससे अवश्य मांगती, वह उसे क्या देता और वह तुझे जीवन का जल देता।
뭘 주신다고요? 생수를 내게 주었으리라 하고 했습니다.
생수를 하면 생명수지요.
यह जीवन का जल है।
요한계시록 20장 17절에 성령과 신부께서 마지막에 뭘 주신다고 했습니까?
प्रकाशित वाक्य अध्याय बाईस, आयत सत्रह में आत्मा और दुल्हन हमें अंतिम युग में क्या देंगे? वे हमें जीवन का जल देंगे और जीवन का जल अनंत जीवन के लिए उमड़ने वाला सोता बन जाएगा।
생명수를 주신다. 있는
दूसरे शब्दों में वे हमें अनंत जीवन देंगे।
다시 말해서 영생을 주시는데 그 영생을 내가 나에게 나와서 틀림없이 했을 것이다 말이죠.
यीशु ने कहा, यदि तू जानती कि मैं कौन हूँ तो तू मुझसे जीवन का जल मांगती।
당신보다는 우리 조상 야곱보다 큽니까 하고 이렇게 계속 그 예수님과 대화에서 계속 나누는 중에 예수님께서 14절에 주신 말씀이
यीशु के साथ उसकी बातचीत में स्त्री ने पूछा, क्या तू हमारे पिता याकूब से बड़ा है? आयत चौदह में यीशु ने कहा, परंतु जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वह फिर अनंत काल तक प्यासा न होगा, वरना जो जल मैं उसे दूंगा वो उसमें एक सोता बन जाएगा जो किसके लिए उमड़ता रहेगा?
할 것이고 자기의 우물은 그 속에서 용수 솟아나게 영생하도록 솟아나는
अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा। यदि तू जानती कि वह कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वह तुझे जीवन का जल देता।
그런 내가 그는 내게 결국 그렇게
क्या इसका अर्थ यह नहीं है कि आत्मा और दुल्हन ही वे है जो सभी मानव जाति को जीवन का जल देते हुए इस पृथ्वी पर अनंत जीवन देने के लिए प्रकट होंगे?
성령과 신부는 온 영생을 주기 위해서 이 땅에 등장하시는 분이시겠습니까?
उन्होंने कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और अनंत जीवन सेंत मिंत ले।
와서 영생을 다 얻어가라 하고 하셨습니다. 그럼 수 있는 분은 하나님 없습니다.
वह एकमात्र जो हमें अनंत जीवन दे सकते हैं परमेश्वर है।
디모데전서
पहला तीमुथियुस अध्याय छह में यह स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि अमरता केवल परमेश्वर की है।
오직 하나님만
इसका मतलब यह है कि केवल परमेश्वर के पास अनंत जीवन है और वह अग्नि ज्योति में रहते हैं।
영생이
यूहन्ना अध्याय चार और प्रकाशित वाक्य अध्याय बाईस में हम देख सकते हैं
우리가 지금 요한복음 4장과 요한계시록 22장의 이 두 장면을 통해서 살펴보면 많은 사람들이 누구인 줄을 알지 못하기 때문에 임의로 대하고 누구인 줄 알지 못하기 때문에
कि लोग परमेश्वर को किसी तुच्छ के रूप में मानते हैं। परिणाम स्वरूप वे यह एहसास न करके कि उनके सामने कौन है, उनसे अनंत जीवन का उमड़ने वाला सोता नहीं मांगते।
요구하지 않습니다.
वे उन्हें नहीं खोजते। ऐसा क्यों है? यह इसलिए है क्योंकि वह हमारे जैसे ही शरीर में है, हमारे जैसे रहते हैं और हमारे जैसा ही दिखते हैं।
우리와 탐방의 지식 가운데 우리와 똑같은 생활을 하시고 우리와 똑같은
इन कारणों से कोई भी यह नहीं पहचानता कि वह परमेश्वर है जो अग में ज्योति में रहते हैं, जिसे हम देखने या यहां तक कि साथ रहने की हिम्मत भी नहीं कर सकते।
참으로 빛 가운데 우리가 알아볼 수도 없고 감히 함께할 수도 없는 그런 하나님이시라는 사실을 못하는 가운데 있습니다.
यूहन्ना की पुस्तक में सामरी स्त्री के साथ यीशु की जो बातचीत हुई, इसे सिर्फ बाइबल के इतिहास के रूप में दर्ज नहीं किया गया है, बल्कि क्या हमें परमेश्वर को पहचानने देने के लिए ये शब्द नहीं लिखे गए हैं?
단지 이렇게 있고 오늘날 우리를 일깨워 주시기 위해서
जब हम आत्मा और दुल्हन के पास जाते हैं तभी हमारे पास अनंत जीवन हो सकता है, और केवल हमारे परमेश्वर ने हमें आत्मा और दुल्हन के पास आने के लिए सिखाया है।
성령과 신부에게 나아가야만 얻을 수 있는 성령과 신부에게 나오라고 일러주신 분이 하나님이십니다.
सभी स्वर्गीय संतानों को हमेशा स्वर्ग की आशा रखते हुए पिता और माता की आवाज सुननी चाहिए और उनके पास जाना चाहिए।
자녀들 영생을 아버지 어머니 우리에게 일러주신 모든 삶의 방법과 또 삶의 원칙과 우리의 어떤 시간들을
पिता और माता द्वारा हमें सिखाए गए सुंदर उदाहरणों और सिद्धांतों का पालन करते हुए हमें विश्वास का अनुग्रहपूर्ण जीवन जीना चाहिए।
아름답게 가운데 소망 가운데 거해야 됩니다.
आइए हम इस संसार का एक उदाहरण देखें।
한번
अपना कार्यकाल समाप्त होने के बाद प्रसिद्ध राष्ट्रपतियों को भी क्या करना चाहिए?
유명하다고 하는 대통령도 5년이면 다 어떻습니까?
उन्हें कार्यालय छोड़ना चाहिए।
자리
किसी की नौकरी कितनी भी अच्छी क्यों न हो, उन्हें एक निश्चित उम्र में पहुँचने पर सेवानिवृत्त होना चाहिए।
아무리 좋은 직장도 나이가 되면 다
भले एक व्यक्ति को कल कई लोगों द्वारा अच्छी तरह से सम्मान दिया गया था, लेकिन उसे आज किसी महत्वहीन व्यक्ति के रूप में माना जा सकता है।
어제 사람이 특별히 사람이 오늘 아무것도 아닌 사람이
इस पृथ्वी पर जीवन का क्रम ऐसा ही है। पृथ्वी पर चीजें वास्तव में अस्थायी है, सब कुछ क्षणिक है।
정말 잠깐입니다. 모든 것이 다 한시적입니다. 어차피 시간과 공간에 제한을 받고 사는 세계이기 어쩔 수 없이 그 시간이 되면 다 내려놔야 됩니다.
चूँकि इस दुनिया में जीवन समय और स्थान से सीमित है, तो हमें चीजों को उनका समय समाप्त होने पर जाने देना चाहिए।
그러나
हालाँकि हम स्वर्ग में जाने के लिए नियुक्त है, जहाँ कोई दर्द नहीं है।
아픔이 곳이죠. 이 땅에서는 느끼는 모든 고통도 괴로움도 외로움도 슬픔도 죽음에 대한 고통도 인간
यहाँ पृथ्वी पर लोग दर्द, दुख, अकेलेपन, उदासी और मृत्यु का अनुभव करते हैं। क्या परमेश्वर इन सभी सांसारिक कष्टों को हमसे दूर करने के लिए स्वर्ग की महिमा को पीछे छोड़कर इस पृथ्वी पर नहीं आए हैं?
걷어내 주시기 위해서 하늘의 뒤로 하시고 육체를 이 땅까지 오신 아니겠습니까? 그리고 우리 죄 대신해서 피 흘려주신 그
परमेश्वर ने हमारे पापों के कारण क्रूस पर अपना लहू बहाया। जब हम उनके बलिदान के बारे में सोचते हैं तो हमें स्वर्गीय पिता और माता के महान बलिदान के बारे में मूर्खता से कभी नहीं भूलना चाहिए।
참으로 위대한 그 모든 희생에 대한 삶을 않고 잊어버리는 어리석음은 우리가 범해서는 안 되겠습니다. 예. 지금 코로나로 인해서 한 6개월 여러분들이 교회로 자유롭게 이렇게 또 나오지도 못하시고
वर्तमान समय में कोरोना वायरस के कारण आप चर्च में स्वतंत्र रूप से नहीं आ सकते और अब लगभग छह महीने से व्यक्तिगत आराधना मना रहे हैं।
부분 부분마다 많이 또 계셨고 그러다가 어떤 사람은 교회 안 믿음이
कुछ लोग कहते हैं, मुझे लगता है कि मेरा विश्वास ठंडा हो रहा है क्योंकि मैं चर्च नहीं जा रहा हूं। भाई और बहनों, हमें स्वर्ग के राज्य में वापस जाना है। हम कहते हैं जब हम चर्च जाते हैं तो हमारा विश्वास अच्छा होता है और चर्च नहीं जाते तो हमारा विश्वास ठंडा हो जाता है।
교회 나오면 교회 안 나오면 참 안타까운
क्या हमें इस तरह से बात करनी चाहिए? ये वास्तव में दिल तोड़ने वाला है।
교회에 오시든
चाहे हम चर्च में आए या नहीं, हमें हमेशा परमेश्वर के साथ चलना चाहिए।
하나님과 우리의 한 달의 어떤 삶이 되어야 되겠습니다.
सिर्फ जब परमेश्वर हमें थामे रहते हैं तभी हम स्वर्ग लौट सकते हैं। क्या यह सच नहीं है?
예, 그래서 계시록 22장과 요한복음 4장에 기록된 말씀을 살펴보니까 결국 생명수는 우리에게 영생을 주기 위한 하나님의 어떤 그 섭리 뜻이 작용되어 있다는 사실을 확인할 수 있습니다.
प्रकाशित वाक्य अध्याय बाईस और यूहन्ना अध्याय चार में जोड़े वचनों के द्वारा हम यह पुष्टि कर सकते हैं कि जीवन के जल में हमें अनंत जीवन देने की परमेश्वर की इच्छा और योजना है।
또한 내가 누구인지를 알았더라면 너가 내게 이 생수를 구했을 것이다.
यीशु ने कहा, यदि तू जानती कि मैं कौन हूं तो तू मुझसे जीवन का जल मांगती।
즉 영생을 구했을 것이다라는 그런 뜻이 되겠는데요.
इसका मतलब है कि वह उनसे अनंत जीवन मांगती। चूँकि वह नहीं जानती थी कि वह कौन है, इसलिए उसने यह नहीं मांगा।
알지 못하니 그러니 구하지도
बहुत से भाई बहनें लोगों के साथ यह कहते हुए शुभ संदेश साझा कर रहे हैं, परमेश्वर पर विश्वास करें और स्वर्ग में जाए, लेकिन कई लोग यह महसूस किए बिना कि वह परमेश्वर ही थे जिन्होंने उन्हें भेजा था, इस संदेश का इनकार कर रहे हैं।
그렇게 많은 어떤 식구들이 하나님 믿고 갑시다. 해놓고 들려주는 하나님께서 직접 보낸 불구하고 말이죠.
वे आत्मिक दुनिया को देखे बिना केवल इस पृथ्वी पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, इसलिए वे असहाय होकर सोचते हैं, क्या यह भोजन मेरे स्वास्थ्य के लिए बेहतर होगा?
저걸 바르면 좋아질까? 육각수 저걸 먹으면
यदि मैं उस उत्पाद को अपनी त्वचा पर लगाऊँ तो क्या मेरी त्वचा बेहतर हो जाएगी?
오각수 육각수
मुझे किस ब्रांड का पानी पीना चाहिए?
찾으라고 하시고
आइए हम उन्हें उसके बजाय जीवन का जल खोजने के लिए कहे।
하나님께서 우리의 미래를 빛나고 찬란하게 만들어 예비해 놓으신 하나님의
हमारे भविष्य को उज्जवल और शानदार बनाने के लिए परमेश्वर की अद्भुत योजना जीवन के जल में छिपी हुई है।
속에 감춰져 있는데 말이죠. 우리
लोग उस आत्मिक दुनिया की उपेक्षा करते हैं जो परमेश्वर ने उनके लिए तैयार की है, और यदि उनके पास कुछ पैसे बच गए हैं तो केवल सुरक्षित महसूस करते हैं और वह पर्याप्त नहीं होने पर चिंतित महसूस करते हैं।
이 땅에서 뭐 공중에
परमेश्वर आकाश के पक्षियों को भी खिलाते हैं और आप इन छोटे जीवों की तुलना में अधिक मूल्यवान हैं।
다 이 미물들보다 더 귀한데 왜 그런 염려를 하느냐 말이죠.
तो आप चिंतित क्यों हैं? हमें यह सोचना चाहिए, आज क्या मैंने परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अनुग्रहपूर्ण जीवन जिया?
뜻대로 오늘
क्या मैं आशीषों और पुरस्कारों को अर्जित कर रहा हूँ जो मुझे स्वर्ग जाने पर मिल सकते हैं?
상급 속에 삭
हमें ऐसा होना चाहिए जो खुद से इस तरह के सवाल पूछ सकता है। आइए हम यूहन्ना अध्याय तीन आयत इकतीस देखें।
요한복음 3장 31절의 말씀 보겠습니다.
जो ऊपर से आता है वह सर्वोत्तम है,
만물 위에 계시고 땅에서 땅에 속하여 땅에서 하는 것 말하느니라.
जो पृथ्वी से आता है वह पृथ्वी का है और पृथ्वी की ही बातें कहता है।
하늘에서 오신 이는 만물 위에 계시나니 그가 듣고 증거하니 그의 증거를 받는 자가 없도다.
जो स्वर्ग से आता है वह सबके ऊपर है। जो कुछ उसने देखा और सुना है उसी की गवाही देता है और कोई उसकी गवाही ग्रहण नहीं करता। यीशु ने स्वर्ग में जो देखा और सुना था उसके बारे में समझाया और गवाही दी।
하늘에 그대로
यह परमेश्वर की इच्छा है कि आत्मा और दुल्हन इस पृथ्वी पर आए, सभी मानव जाति को बुलाए और उन सभी को स्वर्ग में ले जाए।
성령 인류를 해서 하나님의 뜻이신데 그가 보시고 증거하고 있는데도
भले ही उन्होंने जो देखा और सुना था उसकी गवाही दी, लेकिन किसी ने उनकी गवाही को स्वीकार नहीं किया।
사람이 있습니다. 그의
जिसने उसकी गवाही ग्रहण कर ली उसने इस बात पर छाप लगा दी कि परमेश्वर सच्चा है, क्योंकि जिसे परमेश्वर ने भेजा है वह परमेश्वर की बातें कहता है, क्योंकि वह आत्मा नाप नाप कर नहीं देता।
증언이라. 하나님의 보내신 이는 하나님의 말씀을 하나니 이는 하나님이 성령을 주신 아버지께서 아들을 사랑하사 만물을 주셨으니 아들을 믿는 자는 뭐가 있다고요?
पिता पुत्र से प्रेम रखता और उसने सब वस्तुएं उसके हाथ में दे दी है। जो पुत्र पर विश्वास करता है क्या उसका है? अनंत जीवन उसका है। परंतु जो पुत्र की नहीं मानता वह जीवन को नहीं देखेगा, परंतु परमेश्वर का क्रोध उस पर रहता है।
아들을 아니한 자는 도리어 하나님의 머물러 있느니라 하고 했습니다.
क्या पुत्र यीशु मसीह नहीं है?
그리스도를 뜻하지요.
प्रतीकात्मक रूप से मेमना यीशु को दर्शाता है।
어린 양을
परमेश्वर ने कहा, जो मेमने पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है, परंतु जो पुत्र की नहीं मानता वह जीवन को नहीं देखेगा।
자는
जबकि इस पृथ्वी के लोग पृथ्वी पर अपनी आंखें टिकाए रहते हैं, तो स्वर्ग के लोगों को स्वर्ग पर अपनी आंखें टिकाए रखनी चाहिए। हमें हमेशा स्वर्ग की ओर देखना चाहिए। आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि उच्च या निम्न सामाजिक स्थिति के बीच एक बड़ा अंतर है।
적게
या फिर आर्थिक रूप से आपके पास दूसरों की तुलना में थोड़ा अधिक या कम है। जो अमीर और प्रसिद्ध हुआ करते थे, वे सब गुजर गए हैं।
부유하다고 하는 사람 다 떠났습니다.
क्या यह सच नहीं है? क्या आपको लगता है वे इस धरती पर सफल होने के कारण खुश हुए होंगे?
이 땅에서
बिल्कुल नहीं। खुशी स्वर्ग में ही मिलती है।
행복은 있습니다. 거기서
परमेश्वर ने स्वर्ग में सब कुछ तैयार किया है।
있습니다. 참 이 땅의 실물을 따라서 하다가 보면 결국은 못하고 다 헛수고한 세월만 보내게 되는 이런 삶을 살 수밖에 없는데 하나님께서 참것을
आप वास्तव में इस पृथ्वी की चीजों को पकड़ नहीं सकते, वे केवल एक मृग तृष्णा है। इसलिए उनका पीछा करने की कोशिश में लगा समय व्यर्थ है। हालाँकि परमेश्वर ने हमें यह कहते हुए हमारे सच्चे जीवन के लिए जागृत किया, आत्मा और दुल्हन मार्ग और सत्य है।
신부가 바로 길과 내가 아니니까
दो हज़ार वर्ष पहले यीशु ने कहा था, मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूँ, तो मेरे पास आओ।
사람들은 아무도 오지 않더라.
लेकिन कोई भी उनके पास नहीं गया।
그 안타까운 내용 우리가 한번 5장에서 한번 확인해 봅시다.
आइए हम यूहन्ना अध्याय पाँच में इस दुखद तथ्य की पुष्टि करें।
5장 39절의 말씀 보시면 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 사모하거니와 이 성경이 내게 대하여 증거하는 것이로다.
आइए हम अध्याय पाँच आयत उनतालीस पढ़े। तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है, और ये वही है जो मेरी गवाही देता है। फिर भी
그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 어떻게 했다고요?
वे क्या करते हैं? तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते।
원하지 않더라 하고 했습니다. 이 얼마나
क्या यह दिल तोड़ने वाला और दुखद नहीं है? सभी मानव जाति को अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए आत्मा और दुल्हन के पास आना चाहिए।
온전히 와야지 영원한 영생을 얻을 수가 있는 것입니다.
सभी लोगों, जब भी इस पृथ्वी पर एक वर्ष गुजरता है
이 땅에서 시간이 지나니까 사람들은 나이가 들어간다는 이 사실에 굉장히 서글프게 생각하는 것 같습니다.
तो लोग इस तथ्य से दुखी होने लगते हैं कि वे बूढ़े हो रहे हैं। यदि स्वर्ग का राज्य अस्तित्व में नहीं था तो यह वास्तव में दुखद होगा, मैं मानता हूँ।
천국이 없다면 그러나 우리에게는 천국이 있습니까?
हालाँकि क्या हमारे पास स्वर्ग का राज्य नहीं है?
어려움 속에서도 우리가 어려움
हमें केवल इस वास्तविकता की कठिनाइयों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय यह सोचना चाहिए, स्वर्ग का राज्य हमारी प्रतीक्षा कर रहा है।
하지 말고
इस वर्तमान जीवन के विपरीत मैं जिस जगह पर जा रहा हूँ वह कोई कष्ट, दर्द या पीड़ा नहीं है।
이 이렇게 어렵지는 않아. 이렇게 아프지는 않아. 이렇게
वह मैं मृत्यु के बारे में चिंतित नहीं रहूँगा।
이렇게 죽을까봐 걱정하고 않아.
भाई और बहनों, हमें स्वर्ग के राज्य के बारे में कभी नहीं भूलना चाहिए।
천국을 잊지 마시고 하나님을 잊지 마셔야 됩니다.
स्वर्ग के राज्य को कभी मत भूलना और कभी भी परमेश्वर को मत भूलना।
이 모든 길에 길이
चूँकि आत्मा और दुल्हन हमारे लिए मार्ग है, हमें अनंत जीवन के उस मार्ग का अनुसरण करना चाहिए जिस पर पिता और माता चले थे और अंत तक उनका पालन करें।
끝까지 아버지 영원한 영생의 끝까지 또 따를 나가는 여러분과 제가 꼭 되시기를 부탁드리겠습니다. 같은 요한복음 6장 54절 말씀 한번 이어서 보도록 6장 54절
आइए हम यूहन्ना अध्याय छह आयत चौपन के साथ जारी रखें। आइए हम अध्याय छह आयत चौपन पढ़ते हैं। जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, क्या उसी का है?
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 뭘 갖는다고요? 영생을 가지고 마지막 날에 내가 그를 다시 살릴 것이다 하고 했습니다.
अनंत जीवन उसी का है और मैं उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊँगा।
जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, अनंत जीवन उसी का है और मैं उसे उन सभी लोगों को अंतिम दिन फिर जिला उठाऊँगा, परमेश्वर वह प्रतिज्ञा करते हैं।
내 피를 마시는 자는 영생을 날에 내가
परमेश्वर ने अपने पहले आगमन पर उन लोगों को अनंत जीवन की प्रतिज्ञा दी, जिन्होंने यीशु के मांस और लहू को खाया और पिया।
피를 먹고 마신 사람에게 약속이 있었던 제 부활의 그 반드시 어떤 가운데서
उसी तरह उनके दूसरे आगमन पर वे लोग कौन है जिन्हें जिला उठाया जाएगा? क्या परमेश्वर उन लोगों को अनंत जीवन की प्रतिज्ञा नहीं देते जो मनुष्य के पुत्र का मांस और लहू खाते और पीते हैं, जिसका अर्थ है जिनके पास आत्मा और दुल्हन पर सही विश्वास है?
입장에서 즉 신부에 대한 올바른 어떤 믿음을 가진 사람들에게 영생의 약속을 허락을 하지 않았습니까?
इस कारण से परमेश्वर ने फसह को एक नियम के रूप में नियुक्त किया।
그래서 하나님께서 정하신 것이 바로 유월절입니다.
आप मत्ती अध्याय 26 को अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन इसकी पुष्टि करने के लिए आइए हम इसे फिर से देखें।
마태복음 잘 아실지 모르지만 확인차 한번 17절의 말씀 보시면
आइए हम आयत सत्रह देखें। अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन चेले यीशु के पास आकर पूछने लगे, तू कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें?
무교절 첫날에 제자들이 예수께 나와서 가로되 유월절 가까우신 것을 우리가 원하시나이까? 가로되 성안 아무 선생님 말씀이 때가 가까웠으니 내 제자들과 함께 유월절을 내 집에서 지키겠다 하시더라 하라 하신대 제자들이 하신 대로 하여 유월절을 예비하고 했습니다.
उसने कहा, नगर में अमुक व्यक्ति के पास जाकर उससे कहो, गुरु कहता है कि मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहाँ पर मनाऊँगा। अतः चेलों ने यीशु की आज्ञा मानी और फसह तैयार किया। आइए हम आयत छब्बीस पढ़े।
26절의 말씀 보시면 저녁 나눌 때에 예수께서 떡을 가지사 이 떡은 유월절 떡이죠.
जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशीष मांगकर तोड़ी और चेलों को देकर कहा, लो, खाओ, यह क्या है?
떼어 제자들을 주시며 가라사대 받아 먹으라. 이것이 뭐라고 했죠?
मेरी देह है, मतलब मेरा मांस है।
내 몸, 즉 내 살이다.
आइए हम आयत सत्ताईस देखें।
27절에 주신 말씀을 보면 또 잔을 가지사 유월절의 그 잔을 가지사 감사하시고 너희에게 주심에 가라사대 너희가 다 이것을 마시라.
फिर उसने कटोरा, इसमें फसह का दाखमधु था, लेकर धन्यवाद किया और उन्हें देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो,
이것은 유월절의 포도주는 죄 많은 사람을 위하여 흘리는 나의 피 곧
क्योंकि यह फसह का दाखमधु वाचा का मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है।
이렇게 하시면서 유월절 진리를 세우게 그리스도의 살과 그리스도의 피를 먹고 마실 수 있는 언약을 세우게 된 것이죠.
इस तरह परमेश्वर ने फसह के सत्य को वाचा के रूप में स्थापित किया, जिसके द्वारा हम मसीह का मांस और लहू खा और पी सकते हैं।
이 언약을 누가복음 22장에 무슨 언약이라고 했습니까?
लूका अध्याय बाईस में इस वाचा को क्या कहा गया है? इसे नई वाचा कहा गया है। परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की, यदि तुम यह करो तो मैं तुम में और तुम मुझमें बने रहोगे।
그렇게 하면 너희가 내 안에 너희 안에 것이라고 이렇게
जिस समारोह में हम रोटी खाते हैं और दाखमधु पीते हैं, वह वास्तव में महत्वपूर्ण है।
그렇다면 떡과 포도주 먹고 마시는 이 예식이 참으로 중요합니다.
क्या कारण है कि हमें नई वाचा और उसके नियमों का पालन करना चाहिए?
유월절의 새 언약을 지키고 그 예식을 해야 될 이유가 무엇인지
आइए हम गलातियों अध्याय तीन पर जाए,
3장으로 말씀 한번 옮겨봅시다. 23절의 말씀 보시면 믿음이 오기 전에 우리가 율법 아래 매인 바 되고 계시된 이들의 이르기까지 이같이 율법이 우리를 누구에게로 인도한다고 했어요?
आयत तेईस। पर विश्वास के आने से पहले व्यवस्था की अधीनता में हमारी रखवाली होती थी और उस विश्वास के आने तक जो प्रकट होने वाला था हम उसी के बंधन में रहे। इसलिए व्यवस्था किस तक? मसीह तक पहुँचाने के लिए हमारी शिक्षक हुई है।
그리스도에게 인도하는 선생님 역할을 했다.
वह मसीह तक पहुँचाने के लिए हमारी शिक्षक हुई है।
우리 안식일을 유월절을 제대로 잘 알고 이 모든
यदि हम सब्त का दिन और फसह जानते हैं और उन्हें सही ढंग से मनाते हैं तो हम महसूस करेंगे कि पुराने नियम की सभी व्यवस्थाएँ और आज्ञाएँ हमें मसीह तक पहुँचाने के लिए अस्तित्व में थी।
구약과 율법은 그 율법을 통해서 그리스도를 통해서 그 율법이 존재했더라는 것입니다.
इन दिनों नई वाचा की भूमिका क्या है?
새 언약의 역할은 무엇인가요?
जिस तरह पुरानी वाचा ने हमारा मसीह की ओर मार्गदर्शन किया और उन तक पहुँचाने के लिए हमारी शिक्षक हुई है, उसी तरह आज वह क्या है जो परमेश्वर हमें नई वाचा की आज्ञाओं के द्वारा जानने देना चाहते हैं?
예전 언약이 그리스도께로 우리를 주는 가정의 선생 역할을 오늘날 이걸 통해서 뭘 알게 원하십니까?
क्या परमेश्वर ने हमें गलातियों अध्याय तीन आयत तेईस में संकेत नहीं दिया है?
갈라디아 3장 24절에 힌트를
व्यवस्था मसीह तक पहुँचाने के लिए हमारी शिक्षक हुई है कि हम उन्हें पहचान सके।
율법을 알아볼 수 있도록 이끌어주는 몽환
दूसरे शब्दों में जब हम व्यवस्था को देखते हैं तो हम समझ सकते हैं मसीह निश्चित रूप से हमारे परमेश्वर है जो पृथ्वी पर आएँगे।
율법을 통해서 알아볼 이 땅에 오신 없구나. 그럼 새 언약이
फिर परमेश्वर हमें नई वाचा की व्यवस्था के द्वारा किसके बारे में जानने देना चाहते हैं?
뭘 우리에게 알리고자 하십니까?
उनकी व्यवस्था में परमेश्वर की छिपी हुई इच्छा क्या है? हमें यह भी पता होना चाहिए, है ना?
예. 갈라디아서 22절의 말씀 보시면 기록된 아브라함이 두 아들이 있으니 하나는 계리자에게서 하나는 자유한 여자에게서 났다 하였으나 계리자에게서는 육체를 따라 났고 자유하는 여자에게서는 약속으로 났느니라.
आइए हम गलातियों अध्याय चार आयत बाईस देखें। यह लिखा है कि अब्राहम के दो पुत्र हुए, एक दासी से और एक स्वतंत्र स्त्री से। परंतु जो दासी से हुआ वह शारीरिक रीति से जन्मा और जो स्वतंत्र स्त्री से हुआ वह प्रतिज्ञा के अनुसार जन्मा।
이것은 이 여자도 두 언약이라.
इन बातों में दृष्टांत है, ये स्त्रियाँ मानो दो वाचाएँ हैं। एक तो सिनै पहाड़ की जिससे दासी उत्पन्न होते हैं और वह हजीरा है, और हजीरा मानो अरब का सिनै पहाड़ है और आधुनिक यरूशलेम उसके तुल्य है, क्योंकि वह अपने बालकों समेत दासत्व में है।
하나는 시내산으로부터 종으로 났나니 이 하지라는 시내산이요 지금 있는 예루살렘과 같은 데니 저가 그 자녀들로 종이 되고 오직 위에 있는 예루살렘은 자유하니 곧 누구라고요?
पर ऊपर की यरूशलेम स्वतंत्र है और वह कौन है?
우리 어머니였습니다.
वह हमारी माता है।
여기 아브라함 가정의 두 여자는 하갈과 사라죠.
अब्राहम के परिवार की दो स्त्रियाँ हजीरा और सारा है।
그럼 결국 하갈은 옛 언약의 주체가 되고 사라는요?
यदि पुरानी वाचा को समझाने के लिए हजीरा का उपयोग किया गया था तो सारा के बारे में क्या? क्या सारा का नई वाचा को समझाने के लिए उपयोग नहीं किया गया था?
사라가 지금 성경과 비유가 아니겠습니까?
आयत 24 इन बातों में दृष्टांत है।
24절에 이것은 비유된 이 여자도 두 언약입니다.
ये स्त्रियाँ मानो दो वाचाएँ हैं।
하나는 시내산으로부터 종으로 시내산에서
एक तो सिनै पहाड़ की जिससे दासी उत्पन्न होते हैं। सिनै पर्वत पर दी गई व्यवस्था मूसा के द्वारा स्थापित पुरानी वाचा की व्यवस्था है और वह हजीरा है, और हजीरा मानो अरब का सिनै पहाड़ है और आधुनिक यरूशलेम उसके तुल्य है, क्योंकि वह अपने बालों समेत दासत्व में है।
모세가 말씀하신 옛 언약의 율법입니다. 근데 이 하갈은 아랍에 있는 지금 있는 예루살렘과 저가 그 자녀들로 오직 위에 있는 예루살렘 사라는 자유자니 곧 아랍니까 누구냐?
पर ऊपर की यरूशलेम यानी सारा स्वतंत्र है और वह कौन है? वह हमारी माता है।
새 언약의 아브라함의 아내 사라의 비유를 그 사라를
परमेश्वर ने नई वाचा को सारा अब्राहम की पत्नी के रूप में वर्णित किया। उन्होंने हमें यह एहसास दिलाया कि हमारी माता के बारे में गवाही देने के लिए
알리고자 하시는 존재로서 이 세상에 존재했습니다.
अंततः सारा इस पृथ्वी पर मौजूद है।
있습니다. 결국
परमेश्वर ने हमें यह जानने की अनुमति दी कि इस पृथ्वी पर सारा के अस्तित्व का उद्देश्य हमें स्वर्गीय माता के बारे में जानने देना है।
발견하라 하신
यह हमारे लिए नई वाचा की वास्तविकता, हमारी स्वर्गीय माता को खोजने की परमेश्वर की इच्छा है।
사라를 이 어머니를 알리고 인물로서 이 땅에 존재했다는 사실을 일깨우고 있습니다.
हमारे पिता मसीह है जो मानव जाति को बचाने के लिए इस पृथ्वी पर आए।
아버지께서 구원하러 오신 그리스도이십니다.
जब पिता पृथ्वी पर थे, तब उन्होंने हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण संदेश छोड़ा।
이 땅에 계셨을 때 남김없이 참 중요한 말씀을 엘리사는 엘리야를 따르고 여호수아는 모세를 따르고 베드로는 예수님을 따랐듯이 나는 누구를 따른다?
एलिशा ने एलिया का पालन किया, यहोशू ने मूसा का पालन किया, पतरस ने यीशु का पालन किया और मैं माता का पालन करता हूँ। जैसे कि पिता ने कहा, मैं माता का पालन करता हूँ, तो क्या हमारे जीवन का मार्ग हमारे पिता की तरह नहीं होना चाहिए और क्या हमें भी माता का पालन नहीं करना चाहिए?
아버지께서 어머니를 따른다 이렇게 말씀을 주셨습니다. 우리의 길도 어머니 당연하지 않습니다.
ऐसा करते हुए हमें भविष्य में हमारे पास होने वाले उस शानदार जीवन को कभी नहीं छोड़ना चाहिए जो परमेश्वर ने हमारे लिए तैयार किया है।
하나님께서 우리를 위해서 예비하신 영화로운 그 미래의 삶을 아버지 따라서 어머니께서 하신 그 영화로운 밝은 미래를 향해서 힘차게 달리는 여러분
आइए हम स्वर्गीय माता के साथ उज्जवल भविष्य की ओर निरंतर दौड़ते हुए पिता के मार्ग का पालन करें। मैं आज का उपदेश समाप्त करना चाहूँगा।
말씀 감사합니다.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।